यह हमारा चना है ओवरनाइट भीगा हुआ अब इसमें डालेंगे मसाले मेडियम साइज के एक टमाटर एड कर दिया एक बड़ा ओनियन अब इसमें डालेंगे मसारन मसाले आदा चम्माच हल्दी पोड़ा एक चम्माच धनिया पोड़ा आदा चम्माच जीरा पोड़ा एक चम्माच धनिया पोड़ा आदा चम्माच जीरा पोड़ा आदा चम्माच जीरा पोड़ा आदा चम्माच काली मिर्च पोड़ों आदा चम्माच लाल मिर्च पोड़ों स्वाद अनुसार नमक और ओयल डालेंगे ने चम्माच ओयल लिया है इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और एड करेंगे पानी इतना पानी डाले कि यह सारे अच्छी तरह से गल जाए बड़ा जाए चाना डूब जाए इतना पानी आप डाले कि अब इसे पका लेंगे अब इसे फका लेंगे इसे जादा ना डाले इसे हाई फ्लेव में तो आप देख सकते हैं यह मैंने कड़ाय जो है इसमें डालेंगे थोड़ा सा और डाल दिया है अब इसमें फ्राइब करेंगे यह कच्छा बेदाम यह मैंने आंठा कटोरे लिया आप अपने हिसाथ से कम यह जादा कर सकते हैं अब इसे बूनेंगे अब इसे हाई फ्लेम पे नहीं बूनेंगे इसे मेडियम फ्लेम पे पकाएंगे तो हमारा बादाम जल जाए रहा है अंदर से कच्छे रहेंगे उपर से जल जाएंगे इसे लिए इसको मेडियम प्लेम पे ही पकाएंगे अब देख सकते हैं इसका अब इसे और नहीं पकाएंगे अब इसे निकाल लेंगे इस तरह से सारे बदाम को निकाल लेंगे इस तरह से सारे बदाम को आप निकाल लीजिए और इसी ओयल में अब इसमें हम चूरा फ्राइब करेंगे इस तरह से रिकाटोरी चूरा लिया मैंने अब अपने काल पर कमें जादा कर सकते हैं इसे फ्राइब कर लेंगे और गैस को थाई फ्लेम पे रहेंगे तो यह इसे फ्राइब देख से फ्राइब करेंगे चूरा को कंटेनियो चलाते रहेंगे और इसका अब तक हलका कलर चूल जाएंगे आप देख सकते हैं इसा कलर चींज हो रहेंगे अब हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे और कंटेनियो चलाएंगे इसे छोड़ देंगे तो यह जल जाएगा अब ही अमारा छूरा ह हो चुकाय है इसे कडाई में नहीं ठोड़ेंगे क्योंकिके कडाई गरम होती है अबहरें लेंगे प्लेट में ख्लट लेंगे यह एक देशख सकते हैं हमारा प्रेशर कोकर निकल चुका है यह थंडा हो चुका अब अब तरह से देख लेगें, खौलें गज़ें तरह से दिख लेगा, अब इतने पानी है, तो हम इसे पकाएंगे वाथ को देख सवन कर देगा, यह हमारा चूरा और यह बदाम नंदेख सदने पेडिए अब से मिक्स करेंगे, अब से बदाम से मुखने, अब से दीज़ेके जाएएंगे, दूरें मख़े fuckin, अब तरह हमांगे को मकटनी डालती है, अगर आपक पास बदाम नहीं है तो आपके सबक्त कर चाहते है बड़ामे तो जादा अच्छा, तेले तो होटी अच्छाते है बड़ामे इस तरह से, इसमें नमस नहीं डालेंगे इस तरह से पकालेंगे, इस देख सकते हैं इसे अच्छी तरह से भूल लेंगे, इसे हमारा काला चना रेड़ी है आप इसे गयास अफ कर दें, इसे बॉल में निकाल लें इस तरह से आप बॉल में निकाल लें और फिर गार्टेशन के लिए प्यार करें यह देख सकते हैं, हमारा चना चूरा मसाला बिलकुल रेड़ी है आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, थैंकि